नमस्कार साथियों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, जैसा कि आपको अवगत है, स्टेट एजुकेशनल अचीवमेंट सर्वे अर्थात seas exam 2023 3 नवंबर को होने वाला है और इसमें शिक्षकों की एफआई Field Investigator के रूप में ड्यूटी लगी है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि एफआई को कौन-कौन से फार्म भरने हैं। आज की इस वीडियो में हम सभी फार्मों को देखेंगे और उनके भरने का तरीका देखेंगे। इससे पहले मैं कई वीडियो बना चुका हूं, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है, इसी से सम-, seas exam से संबंधित दो वीडियो मैं बना चुका हूं। अगर आपने नहीं देखी तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उन दोनों वीडियो के लिंक मिल जाएंगे, उनको आप देख लीजिए किस तरह से आपको क्या-क्या कार्य करने हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको मैं बता दूं, ये तीन क्लास का एग्ज़ाम हो रहा है, कक्षा तीन का, कक्षा छः का और कक्षा नौ का। इनको कक्षा तीन के लिए आपको तीन टेस्ट फॉर्म मिलेंगे, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस। जिस तरह से आप कोई एग्ज़ाम देने जाते हैं वहाँ पर आपको बुकलेट सीरीज़ मिलती है ए बी सी, इसी तरह से इसमें सीरीज़ मिलेगी इकतीस, बत्तीस, तैंतीस। इसी तरह class 6 में भी आपको इकसठ, बासठ और तिरसठ ये सीरीज़ मिलेगी और क्लास 9 में आपको इक्यानवे, बानवे, तिरानवे और चौरानवे सीरीज़ मिलेगी। अब बात करते हैं कक्षा तीन का लैंग्वेज और मैथ का। सभी का ही लैंग्वेज और मैथ का पेपर होगा, तीन में भी, छः में भी, नौ में भी। कक्षा तीन में क्वेश्चन आएंगे चालीस, कक्षा छः में क्वेश्चन आएंगे पचास और कक्षा नौ में क्वेश्चन आएंगे साठ। कक्षा तीन का जो एग्ज़ाम होगा वो साठ मिनट का होगा, कक्षा छः का एग्ज़ाम पिचहत्तर मिनट का होगा और कक्षा नौ का एग्ज़ाम नब्बे मिनट का होगा। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए, इसमें ग्रेड वाइज यानी एक स्कूल के लिए क्वांटिटी ऑफ सर्वे मटेरियल, क्या-क्या सर्वे मटेरियल आपको मिलना है, सबसे पहले हम देख लेते हैं। एक तो आपको टेस्ट फॉर्म इकतीस मिलेंगे कक्षा दस के, कक्षा तीन के लिए ये आपको दस मिलेंगे। टेस्ट फॉर्म बत्तीस आपको दस मिलेंगे और टेस्ट फॉर्म तैंतीस आपको दस मिलेंगे। कक्षा तीन के लिए आपको टेस्ट फॉर्म इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, दस, दस, दस मिलेंगे। एक तरह से बंडल मिलेंगे, उनमें बंडल में ये सीरीज़ है एक तरह से ए बी सी, तो दस ये मिलेंगे, दस ये मिलेंगे और दस ये मिलेंगे। अब बात करें कक्षा छः की, टेस्ट फॉर्म इकसठ, बासठ, तिरसठ ये आपको दस, दस, दस मिलेंगे, क्योंकि आपको तीस बच्चों का सर्वे करना है। इसके साथ इसके साथ साथ कक्षा नाइन के लिए जो अचीवमेंट टेस्ट मिलेंगे वे आपको टेस्ट फॉर्म नंबर इक्यानवे, बानवे, तिरानवे, चौरानवे मिलेंगे और सब में आठ आठ ये होंगे। टोटल तीस तीस क्वेश्चनों के आपके मिलेंगे। इसके साथ साथ आपको कुछ क्वेश्चनरीज मिलेंगी, पी क्यू प्यूपल क्वेश्चनरीज, ये आपको तीस मिलेंगी। कक्षा अगर तीन का दे रहे हैं तो भी छः में भी तीस और उसमें भी तीस। इसके साथ साथ टी क्यू मिलेगी आपको दो दो, दो टी क्यू मिलेंगी जो आपको भरवानी है हिंदी और गणित के टीचर से। एक हिंदी के से भरवाएंगे, एक गणित के टीचर से भरवाएंगे। हमारे एक शिक्षक साथी का मैसेज आया था मुझे पिछली वीडियो पे, उन्होंने मुझसे पूछा था अगर कोई सब्जेक्ट का टीचर ना हो तो क्या करें। देखिए, सब्जेक्ट का टीचर है या नहीं है ये इससे हमें कोई मतलब नहीं है, उस सब्जेक्ट को वहाँ पर कौन पढ़ा रहा है। हो सकता है मैथ का टीचर हिंदी पढ़ा रहा हो तो आप उसी से भरवा लीजिए, या हिंदी का टीचर मैथ पढ़ा रहा हो तो आप उसी से उसको भरवा लीजिए। तो टी क्यू मिलेगा और इसके साथ साथ आपको एस क्यू मिलेगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको पी क्यू, एस क्यू और टी क्यू के बारे में विस्तार से बताऊंगा, किस तरह से भरना है, किससे भरवाना है, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। इसके साथ साथ आपको achievement test and P Q मिलेंगी, ओ एम आर सीट जो मिलेंगी अचीवमेंट टेस्ट और पी क्यू की तीस तीस मिलेंगी। टी क्यू आपके पास दो ओ एम आर सीट मिलेंगी और एस क्यू भी आपके पास दो एक मिलेगी, एस क्यू एक मिलेगी, टी क्यू आपको दो मिलेगी। कक्षा तीन में भी, छः में भी और नौ में भी। तो ये आपको ये चीज़ मिलेंगी। इसके साथ साथ आपको देखिए for each grade add extra copies of text O M R पाँच, पाँच टेक्स्ट कॉपी आपको एक्स्ट्रा मिलेगी। एक आपको भरना है फील्ड नोट्स, एक वीडियो में मैंने आपको बता दिया था, ये फील्ड नोट्स आपको एफ आई को ही भरना है। इसमें सबसे पहले क्लास, किस क्लास के लिए आपका सिलेक्शन हुआ है, कहाँ पर आप Field Investigator है, किस क्लास के लिए वहाँ क्लास भरेंगे, डेट ऑफ सर्वे, किस दिन आप सर्वे कर रहे हैं, तीन नवंबर 2023, यूडाइस कोड भरेंगे, स्कूल का नाम भरेंगे, स्टेट का नाम भरेंगे, क्योंकि पूरे देश में एक साथ एग्ज़ाम हो रहा है इसलिए स्टेट का नाम भरेंगे, डिस्ट्रिक्ट का नाम भरेंगे, ब्लॉक का नाम भरेंगे और एरिया कोड भरेंगे। रूरल है तो वन भरेंगे और अर्बन है तो दो भरेंगे। It is the replacement school, इस रिप्लेसमेंट स्कूल तो नहीं है, यानी कि जहाँ पर आपका सर्वे हो रहा है उसकी जगह कहीं दूसरी जगह तो नहीं स्कूल को रिप्लेसमेंट किया, यस या नो जो भी आप लिखें। Class section medium in which test administrated, use medium code. देखिए क्लास आप भर देंगे इसमें, जिस क्लास के लिए भी आप जा रहे हैं। मीडियम का कोड आपको लास्ट में आपको मिल जाएगा, हिंदी का जीरो चार है तो वो आपको मिल जाएगा। सेक्शन आप भर देंगे, हेड टीचर का नाम और प्रिंसिपल का नाम भर देंगे। अब देखिए आपने दो कंडीशन है, आपने अगर वहाँ पर एक ही सेक्शन है तो उसी सेलेक्ट करेंगे उसके तीस बच्चों को, और अगर दो एक से ज़्यादा सेक्शन है तो आप सेक्शन सेलेक्ट करेंगे, तो उसमें आपको दोनों में अलग-अलग कंडीशन में फार्म भरना पड़ेगा। यदि class has only one section तब आपको ए पार्ट भरना पड़ेगा, इसमें number of student enrolled in the class, number of students who are absent in the class और number of student taken the test, ये सब आप उसमें भर देंगे। और अगर आपके एक से ज़्यादा सेक्शन है तब आप the next name number of section of the class, सेक्शन की इतने हैं वो आप इसमें लिख देंगे। Number of student enrolled in all sections of the class, total तीनों सेक्शन या चार सेक्शन जितने भी हैं उनमें कितने बच्चे हैं वो आप इसमें लिख देंगे। Serial number of the sample section, यानी किस सेक्शन को आपने सेलेक्ट किया वो आप इसमें लिख देंगे। Number of students enrolled in the sample section, जो आपने सेक्शन सेलेक्ट किया उसमें कितने स्टूडेंट हैं। Number of students who took the test, जिन्होंने टेस्ट दिया वे कितने हैं। Number of students who are absent in the sampled section, यानी सैम्पल्ड सेक्शन में आपके कितने स्टूडेंट एब्सेंट हैं वो आप इसमें लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पर अपना कैपिटल लेटर्स में नाम लिखेंगे, साइन करेंगे। उसके बाद ये भी आपको भरना है उस सेक्शन में जो आपने सेक्शन लिया उसमें कितने एस सी हैं, कितने एस टी हैं, कितने ओ बी सी हैं, कितने जनरल हैं, कितने ई वी एस है, टोटल स्टूडेंट आप इसमें लिख देंगे। इसी तरह से अगर उनमें से डिसेबिलिटी है, एल डी है, वी आई है, एच आई है, ये सब आप उसमें भर देंगे। इसके साथ साथ आपको देखिए जब आप सेक्शन को सेलेक्ट करेंगे तब इसको भरना है। यदि एक से ज़्यादा सेक्शन है उस स्कूल में तब भरना है, और अगर एक से कम सेक्शन है, एक ही सेक्शन है, तब आपको ये भरना नहीं है। तो उसमें क्या क्या भरना है, इसमें सबसे पहले सेक्शन का नाम लिखेंगे ए बी सी, दूसरे पे मीडियम इंस्ट्रक्शन हिंदी है या इंग्लिश है वो लिख देंगे। नंबर ऑफ स्टूडेंट एनरोल्ड, कितने स्टूडेंट उसमें एनरोल्ड हैं, सेक्शन ए में कितने हैं, बी में कितने हैं, सी में कितने हैं। Number of student present on the day of assessment, कितने ए में कितने प्रेजेंट हैं, बी में कितने प्रेजेंट हैं, सी में कितने परसेंट है। उसके बाद सेक्शन सेलेक्टेड प्लीज़ टिक, जो सेक्शन आपने सेलेक्ट किया वो आपको यहाँ पे टिक करना है। तो सेक्शन को सेलेक्ट करने की मैंने प्रोसेस बता दी थी एक वीडियो में, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उस वीडियो को आप देख लीजिए। इसके साथ साथ आपको ये सीट भरनी है, list all students of sampled section, यानी आपने जो सेक्शन लिया उसके सभी स्टूडेंट की आपको लिस्ट लेनी है as per school attendance register. School register attendance register उठाएंगे, उसमें इसमें टोटल स्टूडेंट्स के नाम लिख देंगे, name, gender, category, C W S, attendance, test booklet number, कौन सी बुकलेट नंबर आपने उनको दी, जो आपने टेस्ट, तीन तरह की टेस्ट बुकलेट नंबर हैं आपकी हर तरह में, तो वो इसमें रख देंगे। और स्टूडेंट को जो आईडी आप अलॉट करेंगे वो आप इसमें लिख देंगे। तो इसमें आपको सारा डिटेल इसमें लिखनी है। देखिए जेंडर के लिए वन, कैटेगरी के लिए अटेंडेंस पी और ए लिखेंगे, तो इस तरह से आप इसमें भर देंगे। टेस्ट बुकलेट नंबर में मैंने तुम्हें बताया, देखो टेस्ट बुकलेट नंबर आपको दी गई है, ये इकतीस बत्तीस तैंतीस, ये उसमें भरेंगे, उसे इकतीस दी, बत्तीस दी, तैंतीस दी, उसका नंबर उसमें लिख देंगे। इसके साथ साथ एक फार्म और आपको भरना है, ये सीट भर देंगे। उसके बाद देखिए एक फार्म है आपका मॉनिटरिंग परफॉर्मा, ये भी आपको भरना है।
चाहे आप कोई भी क्लास का सर्वे ले रहे हैं, थर्ड का ले रहे हैं, सिक्स का ले रहे हैं, अलेवेंथ का ले रहे हैं, to be filled in by the observer principal of the sample school. देखिए name of the school, UDISE code, name of the state, name of the block and district, grade observed, किस ग्रेड का आप कर रहे हैं, सेक्शन, देखिए अगर सेक्शन एक से ज़्यादा है तो इसमें लिखेंगे, अगर नहीं है तो इसे छोड़ देंगे। उसके बाद provide the following information, student enrolled, कितने स्टूडेंट एनरोल्ड हैं, स्टूडेंट प्रेजेंट कितने हैं और कितने पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ये आप इसमें लिख देंगे। For registering response please code. अब देखिए आगे जो है इनमें आपको वन और टू भरना है, अगर है हाँ है तो वन भरेंगे, ना है तो टू भरेंगे। देखिए नंबर आठ एक से whether the observed school was original school या रिप्लेसमेंट स्कूल, तो इसमें आप टिक कर देंगे ओरिजिनल है या रिप्लेसमेंट है। उसके बाद इन केस ऑफ अगर रिप्लेसमेंट स्कूल है तो ये रीज़न लिखना है, school was found temporarily closed for the day of assessment, school does not exist, school did not agree for survey, any other, तो इसमें लिख देंगे। उसके बाद इसमें आपको एक या दो रखना है, whether the school got prior information about the date statement, यानी स्कूल को पहले से इन्फॉर्मेशन थी या नहीं थी, तो ज़्यादातर में वन ही आएगा, इन्फॉर्मेशन तो सबको होगी, तो इसमें वन भर देंगे। Whether the head teacher principal was found to facilitate the survey activities, तो टीचर तो आपको वहाँ पर मिलेंगे ज़्यादातर, तो इसमें वन आएगा, और नहीं मिलते हैं तो आप टू भर दीजिए। Whether faced any problem with regards of printing quality of test items, diagrams were in the readable condition to student, तो ज़्यादातर में वन ही आएगा क्योंकि अच्छे प्रश्न पत्र आपको मिलेंगे। उसके बाद बारह, whether the following activities are adequate during the tool adjustment, setting arrangement, yes one लिख देंगे। वेंटिलेशन है वन लिख देंगे या टू लिख देंगे। लाइट है तो वन लिख देंगे, नहीं है तो टू लिख देंगे। सैनिटेशन है तो वन लिखेंगे, नहीं तो टू लिखेंगे। ड्रिंकिंग वाटर है वन लिखेंगे, वरना टू लिखेंगे। In enabling facilities for children with special need, C W S N के लिए सभी फैसिलिटी हैं, हैं तो वन लिखिए, नहीं तो टू लिख दीजिए। Suggestion regarding the conduct of survey, अगर आप सजेशन देना चाहते हैं तो इसमें उसको लिख दीजिए। तो ये आपको भरना है, हेड टीचर के यहाँ पर साइन हो जाएंगे प्रिंसिपल के, और इधर ऑब्जर्वर के सिग्नेचर हो जाएंगे, उनका नाम हो जाएगा, उनका डेजिग्नेशन हो जाएगा, इस तरह से कॉन्टैक्ट नंबर हो जाएगा। तो इस तरह से ये, ये फार्म आपको एफ आई को भरने हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पी क्यू, एस क्यू और टी क्यू के बारे में कि कौन-कौन से फार्म भरने हैं, और इसके साथ-साथ एक वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरह से सीटिंग अरेंजमेंट आपको करना है। तो आज की वीडियो में इतना ही। आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, वीडियो पे कमेंट्स करें।
और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल के आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।